और आगे बात करते हैं कॉंग्रेस के बड़े नेता और पूर्व केंद्री मंत्री शशी थरूर की जिन्होंने बीजेपी पर बड़ा हमला बोला है शशी थरूर ने कहा है कि अगर बीजेपी 2019 के लोकसभा चुनाव में जीत जाती है तो वो हिंदू पाकिस्तान बने जैसे हालाग पैदा कर देगी केरल के तिरूंत पूरम में एक कारिकर में शशी थरूर ने कहा कि 2019 में बीजेपी जीती तो वो नया समिधान लिखेगी जो भारत को पाकिस्तान जैसे मुल्क में बदलने का रास्ता साफ करेगा जाल्प संक्यकों के अधिकारों का कोई सम्मान नहीं होगा तो बड़ा हमला बोला है शशी थरूर ने बीजेपी पर ट्रूर भारत का रास्ता संस्वा है शच संस्था। और शशी थरूर के इस बहान पर बीजिय पी ने भी जवाब दिया है, बीजिय पी की प्रवाक्ता संबत पात्रा ने कहा है कि थरूर ने देश और ने कॉंग्रस से माफी मांगने की मांग किये हैं. देखिए शशी थरूर जी ने जो स्टेटमेंट दिया है कि भारत जो है 2019 में अगर हम जीतते हैं भारते जनता पार्टी तो एक हिंदू पाकिस्तान बन जाएगा उसके लिए राहूल गांधी जी को शमाया आचना करनी चाहिए अपने महत्वा कानशाओं के लिए इसी कांगरेस पार्टी ने पाकिस्तान को जनम दिया है पाकिस्तान को बनाया और पाकिस्तान अच टेर्रिस्तान है आप पाकिस्तान की तुलना हिंदूस्तान के साथ कैसे कर सकते हैं बार बार कांगरेस पार्टी ने नाकेवल भारत की बात की जा रही है इसके लिए राहूल जी को माफी मांगनी चाहिए जिस पर बीजिपी ने भी पलट वार करते हुए कॉंग्रस पार्टी से माफी की मांग की है बिस मामले पर आज दिन भर हमें राजनिती देखने को मिलेगी बीजिपी और कॉंग्रस दोनों में जड़पे एक किसम से देखने को मिलेगी जो जबानी जंग है वो देखने को मिल लेगी थरूर के बयान पर बीजिपी ने माफी की मांग की है सीधे राहूल गांधी से कौन है शशी थरूर जिन्नों ने ये बयान दिया है आईए उनके बारे में आपको बता देते हैं पूर्व राजनाईक और कॉंग्डेस के बड़े नेता हैं शशी थरूर सेयुक्त सुननन्दा पुषकर की मौत के बाद विवाद में भी गिरे थे शशी थरूर थरूर पर सुननन्दा पुषकर को खुदकुशी के लिए उकसानी के आरूब भी लगे है जिस मामले के जाच अभी चल रही है लेकिन शशी थरूर ने बड़ा बयान देते हुए बीजिपी प